Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. आज हम करेंगे RRB PO memory based paper 2019 में हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया था डेटा इंटरप्रिटेशन का, वो आज हमने सेशन में करने वाले हैं। ये हमारे Mains एग्जामिनेशन का क्वेश्चन है, मतलब Mains लेवल का क्वेश्चन है जो आपसे लास्ट ईयर RRB PO में पूछा गया था। तो इस क्वेश्चन से आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन जो हैं हमारे आरआरबी के एग्जामिनेशन में आते हैं, और आपको एक आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी Mains एग्जामिनेशन के क्वेश्चन की। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, जिनको भी वेबसाइट में प्रॉब्लम आ रही है तो मैं आपको नीचे एक पिंड कमेंट में हेल्पलाइन, अ, मेल आईडी और एक नंबर दूंगी, टेलीग्राम नंबर दूंगी। टेलीग्राम नंबर पे आप मैसेज करके अपना इशू रिजॉल्व कर सकते हो, और जो मेल आईडी है उस पर भी आप मेल करके अपना इशू रिजॉल्व कर सकते हो। तो वहाँ से कोई भी प्रॉब्लम है, लॉगिन की प्रॉब्लम है, टेस्ट नहीं खुल रहा, जैसे भी आपको कोई भी इशू है वो आप वहाँ पे कर देना और आपका इशू रिजॉल्व हो जाएगा डेफिनेटली। और जिन लोगों ने अभी तक वेबसाइट विजिट नहीं करी है तो प्लीज़ कर लेना, हमने आपके लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है। आप जाके चेक करोगे तो आपको अच्छा भी लगेगा। लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए ये क्वेश्चन करते हैं। इस क्वेश्चन को आज मैं पहले आपको पूरा नहीं शो करूंगी, ठीक है, मैं नहीं बोलूंगी कि बनाना शुरू करते हैं, हम आज साथ में बनाएंगे। हम लोग जैसे मैं चलूंगी आप मेरे साथ चलोगे, ठीक है। देखते हैं आज आपको कैसा लगेगा। इसमें बोला गया है there are only three categories of doctors, junior resident, senior resident and PG resident. किसमें है? Doctor in health care department of a city. In the pie chart percentage distribution of three categories of doctors is given यहाँ पे, and total number of doctors हमारे पास कितने हैं? 120 हैं। इसने बोला है इस 120 की बाइफर्केशन हमने पाई चार्ट में करी है, ठीक है। 120 की बाइफर्केशन हमने किस में करी है? पाई चार्ट में। और उसने क्या बोला है यहाँ पे, in the table given below number of patients जो डॉक्टर ट्रीट करते हैं पर्टिकुलर डे पे वो हमें गिवन है यहाँ पे, कि जूनियर रेसिडेंट कितने ट्रीट करता है, सीनियर रेसिडेंट कितने ट्रीट करता है और पीजी रेसिडेंट कितने पेशेंट्स ट्रीट करता है एक दिन के अंदर, ठीक है, समझ में आ गई। अब सबसे पहली चीज, आप पाई चार्ट को देखोगे तो आपको ये लगेगा कि हम लोग इसको इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, है ना, 15%, 30%, 55% निकाल ही लेते हैं। बट पहले क्यों निकालना, जैसी आपकी क्वेश्चन की डिमांड आएगी वैसे आप निकाल लेना, और जो वैल्यूज निकल जाएंगी वो आप आगे दूसरे क्वेश्चंस में यूज कर लेना, ठीक है। तो पहले नहीं निकालना, जैसा पहला क्वेश्चन आएगा दूसरा क्वेश्चन आएगा, उसमें जैसा जैसा क्वेश्चन डिमांड करेगा हम वैसा वैसा करेंगे, फाइन। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं।
यहाँ पे हमें क्या बोला गया है कि half of the PG resident doctors treat male patients and rest treat female patients. जितने हमारे पास पीजी रेसिडेंट डॉक्टर्स थे उसमें आधे जो डॉक्टर्स हैं वो मेल पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं और आधे जो डॉक्टर्स हैं वो फीमेल पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं। Each of the doctors treating male patients treat equal number of male patients. Similarly, each number of doctors treating female patients treat equal number of female patients. इसका मतलब क्या है, जितने डॉक्टर्स मेल पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं हर एक doctor same number of patients treat कर रहा है। मतलब अगर पहले ने 10 किए तो दूसरा भी 10 करेगा, तीसरा भी 10 करेगा, चौथा भी 10 करेगा। सिमिलरली जो फीमेल पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं उसमें अगर पहले ने 10 फीमेल ट्रीट करी तो दूसरा भी 10, तीसरा भी 10 और चौथा भी 10, ऐसे करके same number of patients. Then find the difference between the number of male patients treated and the number of female patients treated by a PG resident doctor. मतलब एक पीजी रेसिडेंट डॉक्टर जितने मेल और जितने फीमेल्स ट्रीट कर रहा है उसमें हमें डिफरेंस निकालना है। ईच मतलब एक डॉक्टर से, ठीक है। सबसे पहले पीजी रेसिडेंट डॉक्टर देखेंगे। हमारे पास पूरे डॉक्टर्स हमारे पास कितने थे, हमने देखा था 120। पीजी रेसिडेंट कितने हैं, 15%। 120 का 15% थ्री बाई ट्वेंटी कितना हो जाएगा आपके पास, 18 हो जाएगा। 15% को हम थ्री बाई ट्वेंटी भी बोलते हैं। 120 इंटू थ्री बाई ट्वेंटी कितना होगा, six into three, eighteen. Eighteen doctors हमारे पास कौन से हो गए, पीजी रेसिडेंट डॉक्टर्स। उसमें से आधे मेल पेशेंट्स को ट्रीट करेंगे, आधे फीमेल पेशेंट्स को ट्रीट करेंगे, ऐसा ही था। और ये लोग इक्वल नंबर ऑफ पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखो पेशेंट्स की बात करिए ना, डॉक्टर हमने निकाल लिया, पेशेंट्स की बात करिए तो पेशेंट्स पीसी पीजी रेसिडेंट डॉक्टर ने कितने ट्रीट करे हैं, 810, जिसमें से मेल और फीमेल का रेशो कितना है, टू टू रेशो सेवन। कितना रेशो है, टू रेशो सेवन। तो अगर मैं बात करूं 810 हमारे पास पेशेंट्स हैं, टू रेशो सेवन में, तो आप क्या करते हो, 810 को रेशो के टोटल से डिवाइड करते हो, 20 आता है, एक की वैल्यू आई, दो की वैल्यू और सात की वैल्यू निकाल सकते हो। हमारे पास मेल कितने आ गए यहाँ पे, मेल पेशेंट्स, मेल पेशेंट्स कितने आ गए हमारे पास, two into twenty forty, is it forty, oh sorry ninety आएगा ना, I am so sorry. Two into कितना हो जाएगा, 180, और ये कितना होगा, फीमेल पेशेंट्स कितनी हो जाएगी, नाइन इंटू सेवन, सिक्स थर्टी। उसने बोला है ये 9 मेल डॉक्टर्स इन 180 को ट्रीट करते हैं और 9 फीमेल, 9 डॉक्टर्स ये फीमेल को ट्रीट करते हैं, 630 फीमेल को, और सारे के सारे इक्वल नंबर को कर रहे हैं। जब हमें ये बताना है कि एक डॉक्टर ने कितने पेशेंट्स ट्रीट किए तो हम कैसे निकालेंगे एक डॉक्टर के लिए, सबसे पहले मेल का निकालेंगे। मेल पेशेंट्स थे कितने? 180। डॉक्टर्स कितने थे? 9। मतलब एक डॉक्टर ने कितने मेल पेशेंट्स ट्रीट किए? 20 कर दिए। फीमेल की बात करूं तो 630 हमारे पास फीमेल पेशेंट्स थी। डॉक्टर्स कितने थे? 9। मतलब एक डॉक्टर ने कितना ट्रीट किया होगा? 70 फीमेल्स। उसने पूछा क्या है? इनका डिफरेंस। तो 20 माइनस 70 कितना होता है? 50। Your answer is option number B. समझ में आ गया? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। What is the average number of patients treated by a doctor in the city? Average number of patients जितना एक डॉक्टर ने ट्रीट किया सिटी के अंदर। अगर हमें एवरेज नंबर ऑफ निकालना होता है तो हम क्या करते हैं? Total divided by number of factors, है ना। टोटल नंबर ऑफ पेशेंट्स लेंगे, पूरा करके बता रही हूँ आपको ताकि कोई भी डाउट ना रहे। टोटल नंबर ऑफ पेशेंट्स, और उसने बोला क्या है? डॉक्टर, मतलब नीचे क्या लेना पड़ेगा? टोटल नंबर ऑफ डॉक्टर्स, यही लेंगे एवरेज निकालने के लिए, है ना। तो टोटल नंबर ऑफ पेशेंट्स यहाँ से देख लो कितने हैं, इसको ऐड ऑन कर लो कितना आ जाएगा, 1 कैरी 4 और 8 12, 1 कैरी और कितना हो जाएगा 13200। हमारे पास टोटल पेशेंट्स कितने आ गए? 13200। और टोटल डॉक्टर्स हमारे पास कितने थे? क्वेश्चन के स्टार्ट में दिया था 120, तो हमारे पास यहाँ पे कितना आ जाएगा? 12 11 जार होता है, 110 हमारा क्या आ गया? एवरेज आ गया। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर। इसको ध्यान से पढ़ना है, जो ऊपर रखना है उसको ऊपर रखेंगे टोटल को, जो नीचे रखना है उसको नीचे रखेंगे। डॉक्टर्स पूछे हैं डॉक्टर्स नीचे आएंगे, पेशेंट्स पूछे हैं पेशेंट्स ऊपर आएंगे, ठीक है। आगे देख लेते हैं, ratio of number of male patients treated by junior resident doctors and number of female patients treated by PG resident doctors. इसमें क्या निकालना है? रेशियो निकालना है। पूछा किस किस का है? मेल पेशेंट्स जूनियर रेसिडेंट का, फीमेल पेशेंट्स किसका? पीजी रेसिडेंट का, है ना, यही पूछा। तो यहाँ से ये जूनियर रेसिडेंट डॉक्टर्स का हमें पता है कि उन्होंने इतने पेशेंट्स ट्रीट किए हैं। पूछा किसका है कि कितने मेल पेशेंट्स ट्रीट किए हैं। हम लोग जब भी रेशो गिवन होता है क्या करते हैं? टोटल को ऊपर रखते हैं, रेशो के टोटल को नीचे रखते हैं। एक यूनिट की वैल्यू आई, निकालनी किसकी है? 3 की। निकालनी किसकी है? 3 की। मल्टीप्लाई करेंगे 3 से। पीजी रेसिडेंट में कितने ट्रीट किए उन्होंने? 810। हमें वैल्यू किसकी चाहिए? 7 की। डिवाइड किससे करेंगे? रेशो के टोटल से। मल्टीप्लाई किससे करेंगे? 7 से, ठीक है। तो यहाँ से आपको सॉल्व नहीं करना, आप इसकी यहाँ से क्या कर दो, सिंप्लीफिकेशन शुरू कर दो। ये हो जाएगा 90, ये कितना हो जाएगा 30, 7 से काटेंगे तो 7 1 ज़ार 7, 7 3 ज़ार 21 और ये हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ से 0 से 0 गया और 3 के टेबल से काटूंगी तो कितना आएगा? 44, राइट, 44 आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास फोर्टी फोर रेशो क्या आ रहा है, एट, इलेवन रेशो टू आ जाएगा। फोर के टेबल से काटोगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option number A eleven ratio two. आ गया समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। यहाँ देखो क्या बोला है, sum of average number of male patients and the average number of female patients treated by all categories of doctors. उसने क्या बोला है, मेल पेशेंट्स, फीमेल पेशेंट्स, लेकिन डिवाइड किससे करना है, कैटेगरी से। पहले वाले क्वेश्चन में उसने बोला था ट्रीटेड बाय डॉक्टर, तो हमने डॉक्टर लिए। अब बोला treated by all categories of doctor, तो हम क्या लेंगे, कैटेगरीज को लेंगे किसमें, डिवाइड में। देखो कैसे, sum of average number of male and female patients, categories का पूछा है। अगर मुझे सम ही निकालना है इन दोनों के एवरेज का, अगर मैं ऐसे बोलूं कि मुझे एवरेज मेल का पता चल जाए, एवरेज फीमेल का पता चल जाए, तो मेरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, कैटेगरीज तो तीन ही है ना, दोनों में सेम है ना, इसमें भी तीन कैटेगरीज, मेल में भी तीन कैटेगरीज है, फीमेल में भी तीन कैटेगरीज है। तो क्यों ना ऊपर हम सारे के सारे टोटल पेशेंट्स ले लें, डिवाइड हम किससे कर दें, तीनों कैटेगरीज से, तो भी आंसर आ जाएगा। मैं आपको दोनों से करके बताऊंगी, लेकिन हमारा शॉर्टकट यही है कि हम लोग टोटल पेशेंट्स ऊपर लें, क्योंकि हमें मेल और फीमेल दोनों पूछे गए हैं और एवरेज लेना है तो तीन तीनों को डिवाइड कर दो। देखो यहाँ पे अगर मैं टोटल देखूँ तो हमने यहाँ पे टोटल कितना निकाला था, निकाल लिया था पहले one three two double zero, divide by three करोगे कितना आ जाएगा, फोर्टी फोर हंड्रेड, आपका आंसर आ गया। लेकिन यहाँ पे आप गलती क्या करोगे अगर आप एग्जामिनेशन में बैठे होगे, आप यहाँ से पहले मेल के मेल निकालोगे सारे, फिर यहाँ से आप फीमेल निकालोगे सारी, है ना, रेशो से मेल और फीमेल निकालोगे, फिर उसको डिवाइड बाय थ्री करोगे। अगर आप रेशो से पहले सारे के सारे मेल निकाल रहे हो, टोटल मेल निकाल रहे हो, डिवाइड बाय थ्री कर रहे हो, फिर आप टोटल फीमेल निकाल रहे हो एवरेज के लिए, फिर आप डिवाइड बाय थ्री कर रहे हो, तो अगर मैं आपको बोलूं कि इस थ्री को कॉमन ले लो, टोटल मेल और टोटल फीमेल किसके बराबर है, टोटल पेशेंट्स के है ना, तो मैंने वही किया ना, तो फिर इतना निकालना ही क्यों, टाइम वेस्ट करना ही क्यों। टोटल हमें पता था, कैटेगरीज उसने पूछी है, डिवाइड हमने कर दिया, हमारा आंसर आ गया, क्या आया, फोर्टी फोर हंड्रेड। तो ऐसे ही अप्रोच होती है क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, जिससे हम लोग अपना टाइम जो है वो लेसन अप कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप आपका, आपको ये अच्छा लगा होगा आज का सेशन, और इस तरीके के और भी सेशंस मैं लेके आऊंगी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस पे, चाहे वो IBPS के हैं चाहे वो आरआरबी के हैं, ताकि आपको एक ओवरऑल आइडिया लग जाए कि इस टाइप के क्वेश्चंस हमारे एग्जामिनेशंस में आते हैं। ठीक है, तो प्रैक्टिस अच्छे से करते रहो। Good luck and stay happy.